हेलो फ्रेंस वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल हेल्थ ब्यूटी ट्रीट में फ्रेंस आज की वीडियो में ना कोई फेस वोस ना कोई साबून बलकि एक ऐसी होम रेमेडी हैं जिसे अगर आप फेस वोस एंड साबून की जंगा यूज करोगे तो आपके चेहरे के साथ-साथ फुल बोड़ी निखरकर बेहत गोरी और चमकदार हो जाएगी क्योंकि फ्रेंस ये रेमेडी कोई आम चीजों से नहीं बलकि कुछ ऐसी नैच्रल चीजों से मिलकर बनी हैं जो स्कीन को वाइटन बनाने में बहुत जादा इफेक्टिव हैं तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसी स्कीन वाइटन रेमेडी के बारे में लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर वीडियो पसंद आजाए तो लाइक कर दीजिए और अगर आपने भी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो पिलीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बैल आइकन है उसको भी दबा दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो पर लोड करूँ उसकी नुट किसन आपको तुरंत मिल जाए फ्रेस इसके लिए आपको चाहिए होगा वन कुकुमबर यानि एक खीरा खीरे में विटामिन A, C और अन्मी एंटियोक्सिडेट गुन मौजूद होते हैं जो गर्मी से राहत दिला कर मुर्जाई हुई तवचा में नई जान डालते हैं साथ ही इसमें एंटिंफ्रमेटर गुन भी मौजूद होते हैं जो एकने को ठीक करने में मदद करते हैं तो खीरे को आपने पीसिज में काटना है और एक बलेंडर की हेल्प से बलेंड करके इसका पिष्ट बना लेना है पिष्ट बनाने के बाद फ्रेंड्स आपको इसमें एड़ करना है दो चमच रेड लिंटर्स पाउडर यानि लाल मसूर के दाल का पाउडर लाल मसूर के दाल का पाउडर स्कीन पर एक बहतरीन स्क्रब की तरह काम करता है जो स्कीन से डैड़ी स्कीन रिमो कर बलैक हिट से वाइट हिट से छुटकारा दिलाता है नेक्स्ट आपको इसमें 2-3 चमच बेसन एड़ करना है बेसन एक किलींजर है जो स्कीन को डीपली किलीन करके गोरा एंड फेर बनाता है तो लाश्ट में आपको इसमें एक चुटकी हल्दी डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंस वैसे तो ये मिस्रिम बिना हल्दी के ही स्कीन को निखाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है लेकिन जब हल्दी इसके साथ मिल जाती है तो इसकीन को निखानने के लिए इसका इफेक्ट दुगना हो जाता है तो अच्छे से mix करने के बाद friends तयार है आपकी remedy अब आपको इसे face wash and saboon के जंगे चाहरे पर apply करना है बोड़ी पर apply करना है यानि जहां से भी आप अपनी skin को clean करना चाहते हैं वहाँ पर आपको इसे apply करके 5 मिट तक massage करनी है massage करने से daddy skin निकल जाएगी blackheads whiteheads remove हो जाएगे दाग धपे lighten हो जाएगे और skin निकर कर हज से ज़्यादा गोरी और चमकदार हो जाएगी तो अगर आप इसे face पर यूज़ कर रहे हैं तो आप इसे दिन में two time यूज़ करें और अगर body पर यूज़ कर रहे हैं तो आप जब जब नहाएं तब तब इसे यूज़ करें चेहरे के साथ साथ आपकी full body निकर कर white and bright हो जाएगी I hope कल साथ को मेरे वीडियो पसंद आई हो तो पिडिए इस वीडियो को लाइक कीजिए जद द शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए ताकि हम आपके लिए और भी नए-नए वीडियो लेकर आते रहें तो फ्रेंज मिलते हैं नेक्ट शूडियो में तब तक के लिए टिक हैं बाई-बाई